आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ, अगर आप फ्री चार्ज एप्लीकेशन का आप यूज़ करते हैं, अगर आप भी फ्री चार्ज से मोबाइल चार्ज करते हैं, बिल पेमेंट करते हैं, पैसे ट्रांसफ़र करते हैं, पैसे रिसीव करते हैं, तो अगर आप अपने फ्री चार्ज एप्लीकेशन को बंद करना चाहते हैं, आप उसको यूज़ नहीं करना चाहते हैं, आपने जो Bank Account उसमें लिंक करके रखा है आप उसको Deregister करना चाहते हैं, डिलीट करना चाहते हैं, तो आप अपने फ्री चार्ज से Deregister upi कैसे कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आपको Deregister करना है, अपना Bank Account delete करना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक जरूर कर दें। तो चलिए हम यहाँ पे पहले अपना फ्री चार्ज एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमें प्रोफाइल वाला ऑप्शन आ रहा है, हमें इस पर क्लिक कर देना है और हमें यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है मैनेज upi का, हमें इस पर क्लिक कर देना है। और आप देख सकते हैं हमें पहले नंबर में ऑप्शन आ रहा है लिंक्ड अकाउंट्स का। आप इस पर क्लिक करके यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि आपने कौन कौन सा Bank Account लिंक करके रखा है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पे टोटल दो Bank Account हो रहा है। तो मैं दोनों Bank Account को डिलीट करना चाहता हूँ, तो रिमूव अकाउंट पर आपको क्लिक कर देना है। और आप देख सकते हैं मेरा एक Bank Account यहाँ पे डिलीट हो चुका है। उसके बाद आपको फिर से यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन है और उस पर क्लिक कर देना है और आपको फिर से रिमूव Bank Account पर क्लिक कर देना है। और आप देख सकते हैं मेरा अब यहाँ पे Bank Account रिमूव हो चुका है दोनों। तो उसके बाद हमें यहाँ पे फिर से नीचे आ जाना है और उसके बाद आप देख सकते हैं हमें यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है Deregister का, हमें इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद हमें Deregister यहाँ पे फिर से ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। और आप देख सकते हैं अब मेरा जो यहाँ पे Bank Account सक्सेसफुली डिलीट हो गया है और मेरा जो फ्री चार्ज में मैं Bank Account करके रखा था पूरा यहाँ पे Deregister हो गया है। अब कोई भी मुझे यहाँ पे दोबारा पैसे नहीं भेज पाएगा, ना ही मैं यहाँ पे किसी से पैसे रिसीव कर पाऊंगा। और मुझे यहाँ पे फिर से रजिस्टर करने का ऑप्शन आ रहा है। तो अगर चाहें तो आप यहाँ पे फिर से कर सकते हैं। अगर आप इसको रजिस्टर नहीं करना चाहते हैं, आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ यहीं से छोड़ सकते हैं। आप यहाँ पे दोबारा पैसा रिसीव नहीं कर पाएंगे, ना ही आप किसी दूसरे को पैसा भेज पाएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आता है, वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें।